नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बैक टू स्कूल पर। दोस्तों ईवीएस का कोर्स मैं आपके लिए लेकर आया था और ईवीएस के कोर्स में मैं आपको तीन बड़े चैप्टर्स को डिस्कस कर चुका हूं। आज हम ईवीएस का चौथा चैप्टर है जल। जल के बारे में आज डिस्कस करेंगे। जल के दिवस से लेकर जल से संबंधित कुछ बीमारियों तक सारी इंपॉर्टेंट चीजें मैं आपको इस वीडियो में बता दूंगा। तो पहली बार अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं, पहली बार अगर आप मेरे लेक्चर को देख रहे हैं, तो मैं आपको बता देता हूं, डेली शाम को सात बजे बैक टू स्कूल पर मेरी ईवीएस की क्लास होती है। आपके एग्जाम से पहले पहले मैं इस कोर्स को कवर कर दूंगा, पूरा कोर्स कंप्लीट करा दूंगा। ईवीएस की जो मैं करा रहा हूं आपको, इसकी PEDAGOGY भी मैं आपको करा दूंगा और सबकी प्रैक्टिस भी मैं आपको करा दूंगा, है ना। तो CTET एग्जाम आप दोगे तो ईवीएस में अच्छे मार्क्स ही आपके आएंगे, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। दोस्तों, ईवीएस का कोर्स मैं यहां पर करवा रहा हूं। मैथ्स PEDAGOGY का कोर्स मैं अपने चैनल सरकारी अध्यापक पर करवा रहा हूं, वो हमारा दूसरा चैनल है, आप जाकर उसको सब्सक्राइब कर लीजिए। हमारा सरकारी अध्यापक चैनल नया चैनल बनाया है हमने, जैसे जैसे आप सर्च करोगे तो सरकारी अध्यापक आ जाएगा। वहां पर उसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लो, है ना, जिससे वीडियोस के नोटिफिकेशन भी आपको मिलते रहेंगे। आप देख सकते हैं मैथ्स PEDAGOGY का कोर्स यहां पर चल रहा है। इसके अलावा सरकारी अध्यापक की प्लेलिस्ट में आप जाएंगे तो सीडीपी वगैरह के कोर्सेज भी आपको वहां पर दिख जाएंगे। तो आपको सरकारी अध्यापक को जरूर सब्सक्राइब कर लेना है। चलिए देखिए, आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स ने विश्वास दिखाया, कुछ स्टूडेंट्स ने, बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने परचेज किए हैं, है ना, जो मेरा सीडीपी का कोर्स है जो मैंने खुद से बनाया है। और ये जो मैंने कोर्स है सीडीपी का बनाया है वो इस चीज को ध्यान में रखकर बनाया गया है कि आप जब इसकी फोटोकॉपी कराएं, है ना, जब आप इसका प्रिंट कराएं तो आपके ज्यादा कोई खाली स्थान भी ना बचे, कम पेजेस में आपका काम हो जाए, है ना। तो वो सारी चीजों का ध्यान में रखकर मैंने अपना बाल विकास का कोर्स बनाया है। और जहां पर जरूरत है मैंने चार्ट बनाए हैं, एनिमेशन का प्रयोग किया है और उन सभी की डिस्क्रिप्शन भी मैंने लिखी है, जो सारी चीजें हैं सबको एक्सप्लेन किया है। तो आप इस कोर्स को जरूर परचेज कर सकते हैं। इसकी फीस मैंने केवल इतनी रखी है जिससे आप थोड़ा सा सीरियस होके लें और सीरियस होके इस कोर्स को पढ़ें, है ना। ऐसा भी नहीं है बिल्कुल मैंने कोई ज्यादा फीस नहीं रखी है। ये मेरा पेटीएम नंबर है, इसी पर आपको पेमेंट करना है या फिर गूगल पे से पेमेंट करना है। स्क्रीनशॉट लेके इसी नंबर पर व्हाट्सएप कर देना है आपको, है ना। और कोई भी दिक्कत है तो सीधा मुझे कॉल कर लेना, अगर आपको कोर्स चाहिए सीधा मुझे आप कॉल कर लेना, मैं आपको सारी चीजें बता दूंगा कि क्या क्या चीजें आपको पढ़नी है, कैसे पढ़नी है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए जल के बारे में आज पढ़ते हैं। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि जल क्या है और जल कैसे कैसे वो सारी चीजें हो रही हैं। तो अमृत कहते हैं जीवन का, इसको क्या कहते हैं? अमृत कहते हैं। जल के बिना जीवन नहीं है, है ना, इसको अमृत कहते हैं। इसके अलावा पृथ्वी पर सत्तर प्रतिशत है ये, पूरा हमारा शरीर से लेकर पूरी पृथ्वी पर जल ही जल है, जल के बिना कुछ नहीं है। लगभग तीन बट्टे चार भाग पर क्या है, जल ही जल है पृथ्वी की, आपको पता है।
तीन अवस्थाओं में ये पाया जाता है, ये भी चीज आपको पता होनी चाहिए। तीन अवस्थाओं में जल पाया जाता है, ठोस, द्रव्य और गैस। ठोस के रूप में आप देख सकते हैं जैसे बर्फ है, तो बर्फ पाई जाती है वो ठोस के रूप में होती है, जैसे ग्लेशियर वगैरह है। द्रव्य के रूप में जो पानी के रूप में हमें मिलता है, गैस के रूप में जो इसको भाप बन के जब उड़ जाता है तो वो गैस के रूप में होता है, है ना। तो जल हमें तीन अवस्थाओं में पाया जाता है और हर जगह जल ही जल पाया जाता है, क्योंकि तीन बट्टे चार भाग पर पृथ्वी के तीन बट्टे चार भाग पर क्या है, जल ही जल है। चलिए आगे देख लेते हैं। अब मैं आपको बताता हूं, जो पृथ्वी पर पूरा सत्तर प्रतिशत भाग पर जल है, वो 97 परसेंट जल कैसा है, समुद्र में खारा जल है, नमकीन जल है, जिसको हम पी नहीं सकते। और जो ताजा जल है वो केवल तीन प्रतिशत है। कितना है? तीन प्रतिशत। जो पीने योग्य ताजा जल है वो तीन प्रतिशत है। 97 सतानवे प्रतिशत कैसा है, समुद्रों में खारा जल है। और अब मैं आपको थोड़ा सा ताजा जल जो है, मैं आपको बता रहा था कितना प्रतिशत है, तीन प्रतिशत। इस तीन प्रतिशत का भी हम वर्गीकरण करते हैं। तीन प्रतिशत का 87 परसेंट। अब ये जो तीन प्रतिशत बचा है इसमें से 87 परसेंट कैसा है, बर्फ के रूप में है, आइस के रूप में है। और जो जमीन के अंदर ग्राउंड वाटर है जो हम पीते हैं वो बारह प्रतिशत है। इस तीन परसेंट की बात कर रहा हूं मैं। और नदियों और लेक्स यानी कि झीलों में ये केवल एक प्रतिशत है, है ना। तो जो ताजा जल है तीन प्रतिशत, उसमें से भी बर्फ में कितना है, 87 परसेंट। तो आप समझ सकते हैं कि एक परसेंट से भी कम हमारे लिए पानी पीने योग्य है और नदियों वगैरह में भी बहुत ज्यादा कम है, है ना। तो बहुत कम जल है, ज्यादा जो जल है वो समुद्रों में नमकीन जल है। तो ये है पृथ्वी पर जल का वर्गीकरण कि किस किस तरह से जल उपलब्ध है पृथ्वी पर। अब आगे देखते हैं। अब कुछ अशुद्धियां होती हैं जल में, तो जिसको क्या है, जिसकी वजह से हम उस जल को पी पी नहीं सकते, अनफिट फॉर यूज बना देती हैं जल को। जल को क्या बना देती हैं जी, अनफिट फॉर यूज, है ना। अब कुछ ऐसी अशुद्धियां होती हैं जो जल में घुल जाती हैं, हमें दिखती नहीं है। कुछ ऐसी होती हैं जो जल में नहीं घुलती हैं। तो जो अशुद्धियां जल में घुल जाती हैं उनको घुलनशील अशुद्धियां कहते हैं, और जो अशुद्धियां जल में नहीं घुलती हैं उनको अघुलनशील अशुद्धियां कहते हैं। जैसे अब यहां पर अघुलनशील अशुद्धियों को जल से हटाने का कुछ तरीका है। जैसे मान लीजिए जल है, जल में कुछ अघुलनशील अशुद्धि है, तो इसका मतलब यह है कि हमें जल में दिखेगा कि इसमें कुछ है। अब उसको शुद्ध कैसे किया जा सकता है, उसके लिए कुछ प्रोसेस हैं। उस उन दो, दो तीन प्रोसेस के नाम बता देता हूं आपको। फिल्ट्रेशन, फिल्ट्रेशन किया जाता है जल को, जैसे फिल्टर करते हैं ना, तो फिल्ट्रेशन किया जाता है जल का। डिकेंटेशन, सैंडीमेटेशन, ये कुछ तीन नाम आप याद कर लीजिए, फिल्ट्रेशन, डिकेंटेशन, सैंडीमेटेशन, है ना। ये कुछ तरीके हैं, ये कुछ प्रोसेस है जिसकी वजह से अघुलनशील अशुद्धियों को जल से हटाया जाता है। अब बात कर लेते हैं जो अशुद्धि जल में घुल चुकी है उसको आप कैसे हटाएंगे, क्योंकि वो तो आपको दिख नहीं रही है, फिल्टर नहीं कर पाओगे आप। तो उनको हटाने के लिए बॉईल करते हैं जल को, क्या करते हैं, गर्म करते हैं। तो बॉइलिंग द वाटर.
अघुल, जो घुलनशील अशुद्धियाँ हैं, सॉरी, जो घुलनशील अशुद्धियाँ हैं, जो घुल चुकी हैं, उनको हटाने के लिए क्या करते हैं? पानी को बॉईल करते हैं, है ना। तो ये तरीका है। अब जल से हमें नमक को हटाना है, उसका क्या तरीका है? इवेपोरेशन, वाष्पीकरण करते हैं उसका, है ना। क्या करते हैं? वाष्पीकरण, इवेपोरेट करते हैं। तो इवेपोरेशन के माध्यम से जल से नमक को हटाया जाता है। और यहाँ पर एक चीज और इंपॉर्टेंट नोट है, नोट के जैसा ही है, और जैसे मैं आपको हर चैप्टर में नोट्स बताता हूँ तो इसके भी मैं नोट्स आपको लास्ट में बताऊंगा। जल को साफ किया जा, जाता है क्लोरीन के डाल के, जैसे आप देख सकते हैं ना, जो आरओ का पानी वगैरह होता है, जो है ना, जो पानी वगैरह देने आते हैं ना बोटल्स में, तो वो जो जल में क्लोरीन डालते हैं उसको साफ करने के लिए, जल को साफ करने के लिए क्लोरीन, क्लोरीन डालते हैं। इसके अलावा स्विमिंग पूल्स वगैरह आपने देखे होंगे तो उसमें भी क्लोरीन डाला जाता है जल को साफ करने के लिए, है ना। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक प्रोसेस है क्लोरीनेशन, एक प्रोसेस है क्लोरीनेशन, इसको क्लोरोनीकरण कहते हैं। किसी अन्य पदार्थ के साथ जल का रिएक्शन कैसे होता है वो ये चीज बना बताता है, है ना। क्लोरीनीकरण क्या होता है, देखिए जैसे यहां पर दिया गया है कि जल के साथ अगर सॉल्ट यानी कि नमक घुल जाए तो मिक्स हो जाता है उसमें, है ना। ये चीज आपको पता है और ये सारी चीजें आपको पता ही हैं, लेकिन मैं फिर भी एक मिनट में बता देता हूँ, एक मिनट को ज्यादा नहीं होता है, सारी चीजें कवर हो जाती हैं इससे, है ना। शुगर को करेंगे तो शुगर भी क्या है, चीनी भी क्या है, मिक्स हो जाएगी। सॉइल को मिलाएंगे अगर जल के साथ, वाटर के साथ, तो क्या होगी, रीच ऑन बॉटम, यानी कि उसकी सतह पर पहुंच जाती है वो। आपने देखा है जो मिट्टी है वो उसकी सतह पर पहुंच जाती है। चौक को उसमें मिलाएंगे तो सेटल डाउन, नीचे जाकर सेटल डाउन हो जाता है। सेटल डाउन मतलब नीचे जाकर घुल भी जाएगा और नीचे आपको दिखेगा, वहां पर बैठ जाता है वो। मिल्क को अगर जल में मिलाएंगे तो व्हाइटिश हो जाता है। जल कैसा हो जाता है, व्हाइटिश, एकदम सफेद कलर का हो जाता है, है ना। जल में अगर तेल यानी कि ऑयल को मिलाएंगे तो फ्लोटिंग ऑन सरफेस, उसकी सतह पर वो तैरने लगता है। ये सारी चीजें आपको पता है, लेकिन फिर भी मैंने थोड़ा सा एक मिनट ले लिया आपका। चलिए आगे बढ़ते हैं। जल में अधिकांश पदार्थ घुल जाते हैं, इसलिए इसे सार्वत्रिक विलायक, यूनिवर्सल सॉल्वेंट कहते हैं। जल का दूसरा नाम है सार्वत्रिक विलायक, यूनिवर्सल सॉल्वेंट। वाटर को यूनिवर्सल सॉल्वेंट क्यों कहा जाता है? क्योंकि ज्यादातर जो पदार्थ हैं वो इसमें घुल जाते हैं, है ना। तो जल का दूसरा नाम है, इसको भी आप याद कर लीजिए। इंपॉर्टेंट फैक्ट की बात कर लेते हैं। जैसे मैंने आपको बताया था कि, कि कोई भी चैप्टर हो अगर उसमें इंपॉर्टेंट फैक्ट ज़्यादा होते हैं तो हम उसको कवर जरूर करेंगे। तो यहाँ पर देखिए जल के बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हैं और आपके एग्जाम के लिहाज से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनको आप लिख लीजिए। दूषित जल द्वारा फैलने वाला रोग बहुत पूछा जाता है आपसे, अतिसार होता है। यूपी टेट में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एमपी टेट में, एच टेट में डायरेक्ट यहीं से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। दूषित जो जल होता है उससे फैलने वाला रोग कौन सा है? अतिसार। रेडियो एक्टिव ये पदार्थ है, रेडियो एक्टिव, जब ये पदार्थ जल में घुल जाता है इसकी वजह से कैंसर हो जाता है, है ना। तो जल में रेडियो एक्टिव पदार्थ के पाए जाने से क्या होता है? कैंसर हो जाता है।
जल संकट का विश्व में प्रमुख कारण क्या है, ये भी कई बार पूछा गया है। जल जो संकट पूरे विश्व में है, पूछा जाता है कि क्या इसका कारण है, तो नगरीकरण इसका कारण है। जो नगरीकरण हो गया है ना, जैसे वहां पर बहुत सारी चीजें देता है, फैक्ट्री वगैरह है, कारखाने हैं, नगरीकरण, वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, तो सबसे इंपॉर्टेंट है नगरीकरण, क्योंकि नगरीकरण हुआ है इसी वजह से प्रदूषण ज्यादा हो गया है। विश्व जल दिवस मनाया जाता है 22 मार्च को। कब मनाया जाता है? 22 मार्च को। जल पुरुष की उपाधि दी गई है राजेंद्र सिंह को। किसको दी गई है? राजेंद्र सिंह को। जल के क्षेत्र में बहुत बड़ा योगदान है इनका, जल जल बचाने के लिए बहुत सारी योजनाएं उनमें काम करना, इसलिए इनको जल पुरुष की उपाधि दी गई है राजेंद्र सिंह को, है ना, आप याद रखेंगे। पारा, ये भी एक धातु है, मरकरी इसको इंग्लिश में बोलते हैं। पारा जो धातु है पानी में अगर ये घुल जाए तो इसकी वजह से छोटी माता रोग हो जाता है। कौन सा रोग हो जाता है? छोटी माता रोग। जल पंचायत का आयोजन कहां पर किया गया, ये भी पूछा जाता है। महाराष्ट्र में। सबसे पहले कहां पर किया गया था? महाराष्ट्र में, है ना। एक व्यक्ति बिना जल के अधिकतम कितने दिन तक रह सकता है, ये भी पूछ सकते हैं आपसे। छह दिन तक। कितने दिन तक रह सकता है? छह दिन तक। किसी व्यक्ति को अगर जल ना मिले तो वो छह दिन तक जीवित रह सकता है। शरीर में अगर जल की कमी हो जाती है तो एक रोग हो जाता है, एक बीमारी हो जाती है, निर्जलीकरण। इंग्लिश में आप बहुत सुनते होंगे इसको, डिहाइड्रेशन। डिहाइड्रेशन हो गया, पानी की कमी हो गई है, है ना। फिर ग्लूकोज वगैरह के जो बोतल्स वगैरह हैं वो दिए जाते हैं। पानी की अगर कमी शरीर में हो जाए तो क्या बोलते हैं? निर्जलीकरण, यानी कि डिहाइड्रेशन। राष्ट्रीय जल नीति, राष्ट्रीय जल नीति कब आई थी? सबसे पहले राष्ट्रीय जल नीति कब लागू की गई थी? 2002 में, है ना। कृत्रिम वर्षा, जो कृत्रिम वर्षा होती है, जो आर्टिफिशियल रेन होती है, जो कराई जाती है आर्टिफिशियल रेन, उसके लिए एक रसायन प्रयोग किया जाता है, उसका नाम है सिल्वर आयोडाइड। क्या है? Silver iodide. तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है जल से संबंधित, है ना। अब यहां से बाहर जल से प्रश्न नहीं जाएगा, है ना। और वरदान साबित हो ये वीडियो अगर आप UP TET, MP TET, H TET वगैरह की एग्जाम दे रहे हैं। इसके अलावा CTET में भी पूछा जा सकता है। पंद्रह मार्क्स की जो एनसीईआरटी वगैरह के जो फैक्ट हैं वो भी हम इसमें कवर कर देते हैं, है ना। क्योंकि ऐसा नहीं कि एनसीईआरटी का अलग से लेकर आऊं मैं, एनसीईआरटी में अलग से पढ़ा सकता हूं आपको। क्लास थर्ड, फोर और फिफ्थ की एनसीईआरटी की ईवीएस में आपको पढ़ा सकता हूं, लेकिन एनसीईआरटी के जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट होंगे वो भी हम इसमें कवर कर देंगे। बाकी बचे हम एनसीईआरटी ईवीएस में फिर दोबारा से रिवीजन कर लेंगे। तो दोस्तों ये जल से संबंधित वीडियो थी। जल से संबंधित जितने भी आपके फैक्ट हैं, जितने भी डाउट्स हैं, वो सारे क्लियर हो गए होंगे। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी। इसके अलावा इस वीडियो को आपको लाइक करना है, शेयर करना है, ज्यादा से ज्यादा बच्चों को जोड़िए जिससे ज्यादा के ज्यादा बच्चे इसको देखें। और अभी तक अगर, अगर आप सरकारी अध्यापक चैनल पर नहीं गए हैं तो सरकारी अध्यापक चैनल पर जाएं, उसको सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑल पर सेट करें। मैथ्स PEDAGOGY का कोर्स वहां पर चल रहा है। इसके अलावा हिंदी PEDAGOGY का कोर्स वहां पर मैं शुरू करने वाला हूं क्योंकि मैथ्स PEDAGOGY खत्म होने वाली है। और सीडीपी का कोर्स मैंने आपको वहां पर करवा रखा है, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा।
ठीक है, और चलते हैं आपसे विदा लेते हैं इसी वीडियो में। आ, मिलते हैं आपसे कल शाम को, आपको पता है सात बजे डेली क्लास होती है। आपसे मिलते हैं कल शाम को सात बजे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।